साथियों, अब तीन नहीं चार चार मोर्चा बन चुका है। पहला इंडिया गठबंधन, दूसरा एनडीए गठबंधन और तीसरा पीडीएम और चौथा पीडीए Akhilesh Yadav ji वाला। और मायावती जी ने अपना अलग अकेले चुनाव लड़ने का जो फैसला लिया है। अब आप कल्पना नहीं कर सकते कि देश में कई सारी पार्टियां हैं जिसमें एक टुकड़ी टुकड़ी बन करके तैयार हो रही है। आपको आज बताएंगे कि गैंगस्टर थे या फिर नेता थे या फिर नेक दिल वाले व्यक्ति थे जिनके जनाजे में लगभग सभी धर्म के लोग पहुंचे हुए थे। उन तमाम सभी खबरों पर बातचीत करेंगे। और ये तस्वीर लगातार वायरल हो रही है, ये देश के महामहिम की तस्वीर है, राष्ट्रपति मुर्मू जी की तस्वीर है। पहली बार इतिहास में शायद ऐसा हुआ है कि राष्ट्रपति जी भारत रत्न से नवाजने के लिए उसके घर पर गई हूँ, ऐसा सुनने में आया है। और सोचिए किस तरह से कांग्रेस पार्टी पर आज़ाद समाज पार्टी के एक नेता ने निशाना साधा है। आपको इस वीडियो में बताएंगे आखिर क्यों साधा है निशाना, वो जानना चाहिए। और बड़ी खबर ये है कि इस बार की लड़ाई में सिर्फ और सिर्फ बीजेपी ही बीजेपी है, ये माने या कोई ना माने। और उसको अगर कोई टक्कर देगा तो सिर्फ और सिर्फ bahujan समाज पार्टी टक्कर देने वाली है। इस बार की राजनीति में सभी लोगों को पता चल चुका है। आज उन्हीं सभी खबरों पर बातचीत करेंगे। हर खबर आप तक पहुंचाने की मैं कोशिश करूंगा, समझाने की कोशिश करूंगा। चलिए आज की वीडियो शुरू करते हैं। सोचिए, बड़ी खबर है, बात एकदम से सिंपल सी है। यदि बहुजन समाज पार्टी जीतती है तो भारत में भारतीय संविधान स्थापित होगा। जिस तरह से इसमें लूट मार घसौटी मची हुई है, लगातार बीजेपी के लोग कह रहे हैं मुझे वोट आप दीजिए, संविधान बदलने के नाम पर दीजिए। कुछ लोग कह रहे हैं कि महामहिम जी का दुरुपयोग हो रहा है, कुछ लोग तरह तरह के इल्ज़ाम लगा रहे हैं। तो बस सिंपल बात है कि आप मानवर कांशीराम साहब और बाबा साहब डॉक्टर भीमराव अंबेडकर की बातों को माने, आपका कभी स्वाभिमान झुकने नहीं होगा, झुकने नहीं पाएगा, आप कल्पना नहीं कर सकते। बात बहुत सिंपल सी है, अगर दलित समाज अपनी सत्ता को चाहता है तो उसको किसी के आगे गिड़गिड़ाने की जरूरत नहीं है। बड़ी खबर आपको बताएंगे। सोचिए, आखिर पीडीएम तो बन चुका है pallvi Patel जी का और असदुद्दीन ओवैसी साहब का, लेकिन ऐसा लग रहा है कि कहीं ना कहीं अंदर से pallvi Patel जी और असदुद्दीन ओवैसी साहब पीडीएम बनने के बाद भी मायावती जी का सपोर्ट कर रहे हैं। आपको बताएंगे, सिंपल फंडा है, एकदम से पूरी तरीका से आपको समझा देंगे। आप सोचिए कि पश्चिमी यूपी पर जो है मुस्लिम और दलित का ये बहुलीय क्षेत्र है, जहां पर मुस्लिम समाज ज़्यादा है, लेकिन असदुद्दीन ओवैसी साहब ने यहां पर अपना एक प्रत्याशी नहीं उतारा है और इसका सीधा फायदा बहुजन समाज पार्टी को होने वाला है। तो क्या यहां पर समझा जाए कि क्या असदुद्दीन ओवैसी अपनी पार्टी के उम्मीदवार को न उतार करके बहुजन समाज पार्टी का कहीं ना कहीं सपोर्ट करना चाहते हैं, या फिर पूरा मुस्लिम समाज बहुजन समाज पार्टी का सपोर्ट कर रहा है और इस बार पीडीए धराशायी होने वाला है। तमाम ऐसे सवाल, तमाम ऐसे खबर जो जहन में हमेशा चला करते हैं, लोग हमेशा कमेंट में किया करते हैं, पूछा करते हैं, वो मैं आपको बताने की कोशिश हमेशा किया करता हूं। खबर यही सच्चाई है कि इस बार के चुनाव में बहन जी का मुकाबला सिर्फ बीजेपी कर रही है और बाकी जितनी पार्टियां थी वो धराशायी हो रही है। ये बड़ी खबर है और उन तमाम खबरों पर बातचीत करेंगे जो लगातार वायरल हो रही है। आपको एक खबर बताते हैं कि कितनी हिम्मत होती है भीम आर्मी के उन तमाम नेताओं के अंदर, आप कल्पना नहीं कर सकते। जो ठीक से अभी बैठना नहीं जान पाए हैं वो आसमान उठाने की बात कर रहे हैं। मैं बताऊंगा इस पर स्पष्ट तौर पर। सोचिए, जिनके हाथों में अभी सत्ता नहीं है तो पूरे देश पर, पूरे दलित पिछड़े आदिवासियों को इंसाफ दिलाने की बात करते हैं, और जिस दिन उन्हें सत्ता मिल जाएगी तो दलित पिछड़े आदिवासियों का तो सत्ता राज और सत्ता कायम हो जाएगा। सोचिए, इसमें लिखते हैं या अली आज़ाद, इन्होंने लिखा कि कांग्रेस पार्टी की उम्मीदवार डॉली शर्मा चंद्रशेखर आज़ाद जी, आज़ाद समाज पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष, हमारी पार्टी के नाम का गलत इस्तेमाल कर रही हैं, जो कि सरासर निंदनीय है। गाजियाबाद पुलिस प्रशासन से अनुरोध है कि कृपया उचित कार्रवाई करें। सोचिए, आपको बताते हैं आखिर मामला क्या है। ये आपके सामने एक बैनर आ रहा है, सोचिए, और बैनर में ठीक साइड में देखिए आज़ाद समाज पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष चंद्रशेखर आज़ाद रावण की ये तस्वीर है। और ये तस्वीर इसलिए लगाई गई है कि जो दलित समाज है, जो बहुजन समाज भीम आर्मी को चाहता है, वह समाज कांग्रेस पार्टी को वोट करे। और साथियों, आज़ाद समाज पार्टी के लोगों को गुस्सा क्यों ना आए, क्योंकि इंडिया गठबंधन में उन्हें लगता था कि मुझे अब शामिल कर लिया गया है और इंडिया गठबंधन से उन्हें बाहर कर दिया गया और फिर उसका दुरुपयोग किया जा रहा है। लगातार चंद्रशेखर आज़ाद रावण के नाम पर कांग्रेस पार्टी व इंडिया गठबंधन वोट मांग रही है। आप इस तस्वीर से ही पूरा जायजा लगा सकते हैं और आप कल्पना नहीं कर सकते, ये तस्वीर जो वायरल हो रही है, ये तस्वीर है राष्ट्रपति जी की। राष्ट्रपति जी की तस्वीर वायरल हो रही है। जैकी यादव ने लिखा कि इस तस्वीर को देखकर आपके दिमाग में क्या आया है, तो कुछ लोगों ने अपनी अपनी राय रखी, लेकिन उसमें से गौरव पाल जी ने लिखा कि देश के राष्ट्रपति का अपमान हुआ है और देश के राष्ट्रपति का अपमान मतलब पूरे देश का अपमान है। और इन्होंने ट्वीट में लिखा कि देश के राष्ट्रपति का अपमान हुआ है, राष्ट्रपति पहली बार किसी व्यक्ति को उनके घर जाकर भारत रत्न दे रही हैं। अगर आडवाणी जी स्वास्थ्य कारणों के कारण खुद नहीं आ सकते थे तो वह यह पुरस्कार लेने के लिए किसी प्रतिनिधि को भेज सकते थे, लेकिन भाजपा ने राष्ट्रपति को अपमानित करने के लिए उनको आडवाणी के घर ले गई। तस्वीर में साफ दिख रहा है कि महामहिम राष्ट्रपति खुद खड़ी हैं, खड़ी होकर भारत रत्न दे रही हैं, जबकि मोदी बैठे हैं। और ये सब इसलिए हुआ है क्योंकि राष्ट्रपति एक आदिवासी समाज से आती हैं। आप सोचिए, तमाम लोगों ने इस मुद्दे को कहां पर ले जाकर खड़ा कर दिया। इसके पीछे की एक कहानी हम आपको बताएंगे। कुछ लोग तो ये कहते हैं कि महामहिम जी आदिवासी समाज से हैं, इसलिए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी खड़े अपना नहीं हो सके हैं और महामहिम जी को खड़ा कर रखे हैं, उनके घर ले जाकर के महामहिम के हाथों से भारत रत्न आडवाणी जी को दिलवा रहे हैं। लेकिन शायद कुछ लोगों की ये भूल है। आप दूसरी ये तस्वीर देखिए, ये दूसरी तस्वीर ये है, दिलीप मंडल ने इसे पोस्ट किया था। इस तस्वीर में पीछे पीछे अशोक चक्र लगा है, नीचे पैरों के नीचे कॉलीन है और महामहिम जी देश की जो प्रथम महिला हैं वो उस कुर्सी पर बैठी हुई हैं। अब आप कल्पना नहीं कर सकते, एक तस्वीर को दो तरीके से देखा जा सकता है। खैर, आप लोग की इस पर क्या राय है ये भी जानना बहुत ज़रूरी है। और आगे आपको बताते हैं वो बड़ी खबर जो लगातार वायरल हो रही है। सोचिए, दो तस्वीर जीतू राजौरिया जी ने ट्वीट किया और लिखा कि इन दोनों महापुरुषों को देखकर मन भर जाए किसी का तो बता देना, मैंने सुना है कि कुछ लोग इनको भी धोखा दे रहे हैं। सोचिए, मानवर साहब और बाबा साहब डॉक्टर भीमराव अंबेडकर को लेकर के जीतू राजौरिया ने लिखा कि कुछ लोग इनको भी धोखा दे रहे हैं। आप लोग को क्या लगता है कि मानवर कांशीराम साहब के बताए हुए रास्ते पर आज बहुजन समाज पार्टी चल रही है? क्या मानवर कांशीराम साहब को आज़ाद समाज पार्टी धोखा दे रही है? तमाम बड़ी ऐसे सवाल हैं जो लगातार लोगों के अंदर उठा करते हैं और वो सवाल लोग अपने इस कमेंट बॉक्स में आकर कर देते हैं। सवालों का जवाब आपको देना बहुत ज़रूरी है, आप लोग कल्पना नहीं कर सकते। लेकिन मैं फिर कह रहा हूँ, इस बार की लड़ाई में सिर्फ और सिर्फ भाजपा और बसपा की लड़ाई है, इन दोनों के अलावा और कोई बीच में नहीं आने वाला है। ये बात पूरी तरह से क्लियर है। जो लोग कहते थे कि बहुजन समाज पार्टी खत्म हो चुकी है, वो आज इस बात के लिए चिंता कर रहे हैं कि कहीं हमारी नैया ना डूब जाए। आप सोचिए, इस बार लगातार लोग पीडीए बना रहे हैं, पीडीएम बना रहे हैं, लेकिन कुछ काम नहीं आ रहा है। अब तो चुनाव के बाद पता चलेगा कि कितने लोग कितने पानी में हैं। खैर, आप लोग की क्या राय है इस पर, क्या प्रतिक्रिया जानना बहुत ज़रूरी है। दोस्तों, इस वीडियो में बस इतना ही। मिलेंगे एक और खबर नए राजनीतिक मुद्दे, सामाजिक मुद्दों के साथ। तब तक के लिए जय भीम, नमो बुद्धाय।